आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न में हमें दिया है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को व्यास मानकर वृत्त खींचे जाएं तो सिद्ध कीजिए कि इन वृत्तों का प्रतिच्छेद बिंदु तीसरी भुजा पर स्थित है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं हमने दो वृत्त बनाया है, ये हमारे पास एक त्रिभुज ए बी सी है, ठीक है, और हमने ये दो वृत्त बनाया है इसके ए बी भुजा पर और एक ए सी भुजा पर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहले ये मान लेते हैं कि ये ए डी सी और A B C, B D C और बी सी अलग अलग रेखाएं हैं, ठीक है। तो आइए अब हम इसे हल करते हैं। हमें पता है कि ए बी व्यास है तो हमारा कोण बी डी ए होगा 90 डिग्री के बराबर, क्योंकि ये अर्धवृत्त के अंदर है, ठीक है। और इसी तरह कोण सी डी ए बराबर होगा 90 डिग्री, ये भी अर्धवृत्त के अंदर है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कोण बी डी ए प्लस कोण सी डी ए बराबर होगा 90 प्लस 90 डिग्री के, जो कि हो जाएगा 180 डिग्री। तो यहाँ से हमें पता चला कोण बी डी सी हो जाएगा 180 डिग्री के। तो यहाँ से हमें पता चलता है बी डी सी एक सरल रेखा है, ठीक है। तो यहाँ से हमारा सिद्ध हो जाए कि डी जो प्रतिच्छेद बिंदु है वह त्रिभुज की तीसरी भुजा BC पर स्थित है, ठीक है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।